Welcome to my channel Deep computer education. Friends, आज की MS Word की क्लास में हम रिव्यू टैब को कंटिन्यू करते हुए कुछ नए टॉपिक सीखेंगे। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। वर्ड ओपन करेंगे। रिव्यू टैब में आज का हमारा फर्स्ट टॉपिक है translate. Translate content into a different language using the Microsoft Translator online service. तो ट्रांसलेटर के थ्रू हम डिफरेंट लैंग्वेजेस में हम अपने कंटेंट को डिफरेंट लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो इसके लिए हम रैंड कमांड से कुछ पैराग्राफ ले लेंगे। Equal rand bracket close and then enter. ये देखिए कुछ पैराग्राफ आ गए हैं रैंड कमांड से। अब हम इसको ट्रांसलेट करेंगे। Translate selection, translate the selection with Microsoft Translator. तो जो भी आप कंटेंट सिलेक्ट करते हैं उसको माइक्रोसॉफ्ट ट्रांसलेटर ऑनलाइन सर्विस यानी कि आपका नेट जो है इसमें इनेबल होना चाहिए, उसकी मदद से आप इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है Translate document. तो create a translated copy of your document with Microsoft Translator. तो अपने डॉक्यूमेंट की ट्रांसलेटेड कॉपी यानी कि ये जो आपको अभी इंग्लिश लैंग्वेज में नज़र आ रहा है, इसकी जो डिफरेंट लैंग्वेज में अगर आप चाहते हैं तो इसकी जगह जो है वो वाला जो आपका कंटेंट होगा वो रिप्लेस हो जाएगा इन अ डिफरेंट लैंग्वेज। तो हम अभी ट्रांसलेट सिलेक्शन ये वाला देख लेते हैं। और फॉर एग्जांपल हम इस पैराग्राफ को मैंने सिलेक्ट कर दिया है, फर्स्ट पैराग्राफ को, एंड ये देखिए फ्रॉम इंग्लिश डिटेक्टेड, ये लैंग्वेज डिटेक्ट हो गई है। और हम इसको अब यहाँ पे आ रहा है इंग्लिश, तो हम इसको डिफरेंट लैंग्वेज में करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हम इसको हिंदी में करना चाहते हैं तो हम हिंदी सिलेक्ट करेंगे। हिंदी में करके then हम इसे यहाँ पे इंसर्ट करा देंगे। ये देखिए जो भी हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट था यानी फर्स्ट पैराग्राफ जो हमने सिलेक्ट किया था इंग्लिश में, वो हिंदी में जो है वो चेंज होके इंसर्ट हमारे डॉक्यूमेंट में हो चुका है। तो इस टाइप से आप ट्रांसलेट का यूज़ कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट में। और इसका आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, अगर आप हिंदी में या किसी और लैंग्वेज में लेना चाहें तो आप वो भी इसकी मदद से ले सकते हैं। अब हम इसको फिर से अगर इंग्लिश में करना चाहते हैं तो हम फिर से हम इंग्लिश सिलेक्ट कर सकते हैं।
और इस सिलेक्टेड पार्ट की जगह हम इंसर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम ये देखिए इसकी जगह इंसर्ट हो चुका है फिर से। अब ऐसे ही नेक्स्ट इसको हम क्लोज करा देंगे। अब इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है Translate document. हम पूरे डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो Translate document पे हम क्लिक करेंगे। ये देखिए ये लोड हो रहा है अभी। एंड तो इसको किस लैंग्वेज में हम करना चाहते हैं तो वो हम सिलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए ऐसे कि मैं हिंदी में इसे करना चाहती हूँ, हिंदी, एंड इसे हम ट्रांसलेट यहाँ पे क्लिक कर देंगे। ट्रांसलेटिंग ये हो रहा है अभी। ये देखिए आपका फुल डॉक्यूमेंट जो था वो इंग्लिश टू हिंदी जो है वो ट्रांसफ़र ट्रांसलेट हो चुका है। देखिए इस टाइप से आप किसी भी लैंग्वेज में करना चाहें, संस्कृत में या फिर कोई फ्रेंच लैंग्वेज, स्पेनिश, या आप किसी में भी इसको चेंज कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट को। अब फिर से हम रिव्यू टैब में जाएंगे और फिर से हम Translate document में फिर से हम इसे उसी लैंग्वेज में चेंज कर देंगे जिसमें डॉक्यूमेंट था, यानी इंग्लिश में। ये देखिए इंग्लिश, ये देखिए मैंने सिलेक्ट कर लिया और इसे ट्रांसलेट पे हम क्लिक कर लेंगे। ये देखिए फिर से वैसे ही हो गया डॉक्यूमेंट जैसा ये था। तो अब हम रिव्यू टैब पे जाएंगे। आपने लैंग्वेज ट्रांसलेट के बारे में सीखा। देखिए हम नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, choose the language for proofing tools such as spelling check. तो प्रूफिंग टूल्स, इसमें लैंग्वेज का यूज़ हम स्पेलिंग चेक के लिए करते हैं। You can also set other language preferences including editing, display, help and screen tip languages. हम डिफरेंट लैंग्वेजेस को जो है वो सेट कर सकते हैं इसमें एडिटिंग के लिए, डिस्प्ले के लिए। तो इसमें हम लैंग्वेज देखते हैं, सेट प्रूफिंग लैंग्वेज इसमें एक ऑप्शन है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। देखिए इसमें स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक के लिए डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, हम कोई सी भी सिलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि जिस लैंग्वेज में हमारा कंटेंट है उसी में हम जो है वो स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक कर सकते हैं। तो इसलिए हम उसी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे जिसमें हमारा कंटेंट है। तो अभी हमारा कंटेंट इंग्लिश में है तो ये इंग्लिश ही सिलेक्टेड है, तो इसे हम ओके कर देंगे। नेक्स्ट लैंग्वेज प्रेफरेंसेस, तो set the editing, display, help and screen tip languages, इस पर हम क्लिक करेंगे।
एंड लैंग्वेज में हमारे पास अभी प्रेफर्ड में इंग्लिश है, प्रूफिंग इंस्टॉल्ड। आप कोई सी भी लैंग्वेज इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि अभी हिंदी इसमें नज़र आ रही है, प्रूफिंग अवेलेबल, आप इसको भी इसमें ऐड करा सकते हैं। इसका मतलब आप डिस्प्ले में, एडिटिंग में या किसी भी चीज़ के लिए फिर इस लैंग्वेज का यूज़ कर सकते हैं। And spelling and grammar check के लिए भी उस लैंग्वेज का यूज़ किया जा सकता है। उसके लिए आपका जो कंटेंट है वो भी उसी लैंग्वेज में होना चाहिए। तो यहाँ पे आप ऐड अ लैंग्वेज करेंगे और कोई सी भी लैंग्वेज आप यहाँ से ऐड करा सकते हैं। देखिए different types of languages available हैं, इसमें आप कोई सी भी इसमें ऐड करा सकते हैं। इसे हम कैंसिल करा देंगे और इसे हम यहाँ पे ओके कर देंगे। ओके, ये आपने लैंग्वेज के बारे में सीखा। अब हम नेक्स्ट टॉपिक कमेंट्स, कमेंट्स देखेंगे। आप अपने डॉक्यूमेंट में या किसी वर्ड्स या पूरे डॉक्यूमेंट के बारे में कोई न्यू comment देना चाहते हैं तो आप इसके थ्रू दे सकते हैं। देखिए add a note about this part of the document. तो जैसे कि हम पिक्चर्स, चार्ट्स या स्मार्टर ग्राफिक्स, यहाँ पे कुछ comment हम देना चाहते हैं तो न्यू comment पे हम क्लिक करेंगे। देखिए comment जो है वो ओपन हो गया। अब यहाँ पे मैं comment देना चाहती हूँ, जैसे कि ये इंसर्ट टैब में है ये तीनों चीज़ें, pictures, charts and smarter graphics. तो इंसर्ट टैब एंड ग्रुप है, ये इलस्ट्रेशंस ग्रुप में मिलती है हमें, तो इलस्ट्रेशंस ग्रुप, ये देखिए ये comment डल चुका है। अब इस तरह से ही हम एक और comment देना चाहते हैं, यहाँ पे एक comment देना चाहती हूँ तो न्यू comment हम देंगे यहाँ पे। तो हेडर जो होता है इसके बारे में हम लिखेंगे हेडिंग ऑफ द पेज या top of the page, top of the page. और जो फुटर होता है, फुटर, उसके बारे में हम लिखेंगे bottom of the, bottom of the page. तो ये, ये नीचे वाला हिस्सा होता है पेज का, पेपर का, तो बॉटम ऑफ द पेज. इस टाइप से हमने दो कमेंट्स अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट कर लिए हैं। अब इसमें हम कुछ बटन्स इनेबल हो गए हैं कमेंट्स जो हैं डालते ही डॉक्यूमेंट में। अब जैसे कि हम नेक्स्ट comment पे जंप करना चाहते हैं तो हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
देखिए नेक्स्ट comment पे जा चुका है। हम प्रीवियस comment पे जाना चाहते हैं जो हमने पहले डाला है, तो हम प्रीवियस comment पे चले जाएंगे इन दोनों बटन्स की सहायता से। और डिलीट, हम डॉक्यूमेंट में comment को डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं, जैसे कि डिलीट पे जाके, जैसे इस comment को डिलीट करना है हमें, तो हम ये देखिए comment हट चुका है यहाँ से। इस टाइप से आप ऑल कमेंट्स को डिलीट करना चाहते हैं अपने डॉक्यूमेंट में, तो इसकी मदद से ऑल कमेंट्स जो हैं वो डिलीट हो जाएंगे। ये देखिए कमेंट्स जो हैं वो डिलीट हो गए हैं। तो डिलीट की मदद से आप ऐसा कर सकते हैं। आप आगे बढ़ते हैं। Next option is check accessibility, more accessibility tools. Check accessibility का मतलब होता है जैसे कि आप अपने डॉक्यूमेंट में ये चेक करना चाहते हैं कि ये एक्सेसिबल है या नहीं है, यानी कि ये लोगों को प्रॉपर जो है वो पढ़ पा रहे हैं, ऐसे रीड कर पा रहे हैं, जिन लोगों को देखने में कुछ प्रॉब्लम होती है या वो ठीक से उनका विज़न काम नहीं कर रहा है, तो accessibility चेक करने का ये टूल है। तो हम चेक accessibility पे क्लिक करेंगे। देखिए अभी ये दिखा रहा है no accessibility issues found, people with disabilities should not have difficulty reading this document. तो जिसको डिसेबिलिटी भी है देखने में, उसे कोई इशू नहीं होगा इस डॉक्यूमेंट को रीड करने में। और इसमें एक ऑप्शन आ रहा है keep accessibility checker running while I work. तो accessibility चेकर को आप टिक कर सकते हैं, जब हम काम करें तो ये हैंड टू हैंड जो है वो आपके डॉक्यूमेंट में accessibility को चेक करता रहेगा। इसे हम क्रॉस कर देंगे। इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है ऑल्ट टेक्स्ट का। ऑल्ट टेक्स्ट जो है आपके ऑब्जेक्ट्स में डिस्क्रिप्शन देने के लिए होता है। ये देखिए, जैसे कि how would you describe this object and its context to someone who is blind, जो कि देख नहीं सकते हैं तो उनको उस ऑब्जेक्ट के बारे में डिस्क्राइब करने के लिए ऑल्ट टेक्स्ट का हम यूज़ करते हैं। तो आप इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं in a one to two sentences उस ऑब्जेक्ट को या पिक्चर को। इसके अलावा इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है नेविगेशन पेन। नेविगेशन पेन में आपके डॉक्यूमेंट में कोई भी हेडिंग्स हैं, पेजेस हैं, आप उस तक पहुंचना चाहते हैं, रिजल्ट्स यानी कि टेक्स्ट, कमेंट्स, पिक्चर्स हैं, तो नेविगेशन पेन यानी कि एक तरह से ये रास्ता दिखा देता है, यानी बता देता है कि कौन सा हेडिंग कहाँ पे है, पेजेस कहाँ पे हैं। तो create an interactive outline of your document, तो आपके डॉक्यूमेंट में ये चीज़ों को ट्रैक करता है एक तरह से। तो यहाँ से आप नेविगेशन पेन के यूज से ऐसा कर सकते हैं। Word can find just about anything in your document. Next in options, ease of access, make office more accessible. ये देखिए ईज ऑफ एक्सेस से वर्ड ऑप्शंस जो हैं वो ओपन हो जाते हैं। देखिए accessibility चेकर को जैसे मैंने पहले बताया था, आप इसे टिक्स रख सकते हैं। एंड एप्लीकेशन डिस्प्ले ऑप्शंस, आप स्क्रीन टिप स्टाइल यानी कि अपने डॉक्यूमेंट में शॉर्टकट कीज़ को स्क्रीन टिप के थ्रू देखना चाहते हैं। Application start, show the start screen when this application starts, तो इसकी मदद से आप मोर एक्सेसिबल अपने डॉक्यूमेंट को बना सकते हैं। अब इसे हम ओके कर देंगे यहाँ पे। इसमें नेक्स्ट ऑप्शन है रीड अलाउड। इसकी शॉर्टकट की है alt control space, read text out loud and highlight each word as it's read. तो इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम इसे प्ले करेंगे।
The video provides a powerful way to help you prove your point.
तो ये डॉक्यूमेंट में जो आपका जो भी लिखा हुआ है वो ऐसे रीड होगा, जैसे कि एक एक वर्ड हाईलाइट होगा और ये रीड होगा। देखिए, the video provides a powerful way to help you prove your point. You can paste the video into the embed code for the video you want to add as soon as. तो इस टाइप से रीड होता चला जाएगा। तो रीड अलाउड का ये यूज होता है, एक तरह से स्पीच की तरह काम करता है।
Matching cover page,
इसको हम क्रॉस करा देंगे तो ये स्टॉप हो जाएगा। ओके, तो ओके फ्रेंड्स, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम रिव्यू टैब को कंटिन्यू करते हुए आगे नेक्स्ट टॉपिक सीखेंगे। आपको आज का वीडियो पसंद आया तो please like, share and comment this video and subscribe to my channel.